Next question. Question says a current loop uh, consists of two identical semicircular parts, each of radius r, one lying in the xy plane and other uh, in xz plane. If the current in the loop is I, सवाल है कि resulting the resultant magnetic field due to the two semicircular part uh, in their common center is, और चार ऑप्शन अपने को दे रखे हैं। अगेन बहुत सिंपल सवाल है। आ, इसको ऐसे देखें कि ये मान लीजिए आपका एक्स वाई जेड ये प्लेन है, ये आपका एक्स है, ये वाई है और ये आपका जेड प्लेन है। तो एक आपका सर्कुलर लूप है, उसको हमने ऐसा किया है कि दो पार्ट में डिवाइड किया है। एक तो उसका रखा हुआ है एक्स वाई प्लेन में। एक्स वाई प्लेन का मतलब हुआ कि वो सर्कुलर लूप ऐसे रखा हुआ है, और दूसरा जो सर्कुलर लूप है वो रखा हुआ है आपका एक्स जेड प्लेन में। आ, दूसरा है एक्स, एक्स जेड प्लेन में। एक्स जेड प्लेन का मतलब हुआ दूसरा लूप यहाँ रखा हुआ है, ऑलराइट। और इस लूप में करंट आई है, हमें बताना है ठीक जो सेंटर है आपका, दोनों का सेंटर जो ओरिजिन कह सकते हैं, उस पर आपकी मैग्नेटिक फील्ड की क्या वैल्यू होगी। ना इसको ऐसे विजुअलाइज कर सकते हैं कि मान लीजिए ये आपके दो लूप हैं, आई होप ये आपको लूप दिखाई दे रहे हैं। सो ये आपका एक सेमी सर्कुलर लूप है, सिर्फ ये वाला पार्ट कंसिडर करेंगे। एक लूप ऐसे रखा हुआ है और दूसरा सेमी सर्कुलर लूप आपका ऐसे रखा हुआ है। सो इस केस में दोनों की वजह से आपको बताना है रिजल्टेंट मैग्नेटिक फील्ड कहाँ पे आएगी। अब इसमें हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड बताना है, तो इस वाले जो ये वाला जो आपका सेमी सर्कुलर लूप है, इसमें मान लीजिए करंट इस डायरेक्शन में है तो मैग्नेटिक फील्ड की ये डायरेक्शन होएगी। अब यही करंट ऐसे जाके, ये पहले करंट ऐसे गया फिर ऐसे गया है, तो ऐसे होने की वजह से मैग्नेटिक फील्ड ऐसे आएगी। तो ये जो दो डायरेक्शन हुई है आपकी, तो एक डायरेक्शन इधर आई, एक डायरेक्शन इधर आई, दोनों एक दूसरे के परपेंडिकुलर होंगी। सो यहाँ पे जो आपका बी नेट आएगा, हमें सिर्फ मैग्नीट्यूड बताना है। यहाँ जो आपका बी नेट आएगा आ, उसका magnitude that will be equal to B one square plus B two square, उन दोनों के स्क्वायर के, आ, उन दोनों का रिजल्टेंट ये आ जाएगा, बिकॉज इन दोनों के बीच में एंगल आपका 90 डिग्री होएगा। ना if if this is the case, तो हम, हमें पता है कि अगर आपका एक सेमी सर्कुलर लूप है उसकी वजह से मैग्नेटिक फील्ड जो आप लिख सकते हैं, मैग्नेटिक फील्ड हम यूजुअली लिखते हैं mu naught I divided by four pi R multiplied by angle alpha, और यहाँ पे एंगल आपका पाई हो जाएगा, राइट। uh, क्यों, दोनों सेमी सर्कुलर लूप है तो एंगल पाई हो जाएगा, यानी कि बन जाएगा under root of mu naught I divided by four R का square plus mu naught I divided by four R का स्क्वायर। अब इसमें से mu naught I by four R अगर हम अंडर कॉमन ले लेंगे तो ये आ जाएगा mu naught I divided by four R multiplied by under root two, यानी कि आपकी फाइनल वैल्यू हो जाएगी म्यू नॉट आई और ये ऊपर आ जाएगा two root two divided by R. So based on this हम कह सकते हैं कि अपना option number A mu naught I divided by, एक मिनट, uh, ये अंडर रूट टू नीचे आएगा, ऑलराइट, टू रूट टू नीचे आना चाहिए, ऑलराइट। सो ये हो जाएगा यहाँ पे two root two. So based on this हम कह सकते हैं कि अपना option number A mu naught I divided by two root two R would be the right answer.